लोगों को पुलीस से सबसे ज़्यादा शिकायत जो हैं वो अब तक मौसूल हों पुलीस के रवये नारवा हैं जाली मुकदमात उन पर दर्ज किये जा रहे हैं बुड़े जो हमारे शेहरी हैं वो मजबूर हो गए हैं खुली के चेहरी में आने के लिए कि थानों में उनकी सुनी नी जाए हैं होती हैं जिनमें पुलीस कानून के तहर दखल नहीं दे सकती तो लोग फिर एक आफिस से दूसरे और दूसरे से तीसरे आफिस में आते हैं क्योंकि उनको युगीन होता है कि अगर उनका मसला कोई हल करा सकता है तो वो पुलीस है दीगर जो इदारे और फोरम हैं वहां पे यह शिकायत लेकरा मिलेगा कि उसके चोरी हो गई है जो उसका मोटर साइकल चोरी हो गया रुसका मुकदमा दाज नहीं हो चूंकि यह नजिर्स वकासाब अभी हम डी सी आफिस से भी आये हैं वाह भी बहुत सारे लोगों से हमारी बाल पीए उनकी जानेब से यह शिकायत क लिए जाती है तो उल्टा उनके साथ जो है वो नारवा सलूक किया जाता है उनका डी सी आफिस में होने का मकसद ही और उनका यह चीज जो है जाहर करता है कि उनका असल मकसद या असल प्रॉब्लम रेविन्यू से मतलख है और यह जो इस्तहफूस का जो दूसरा कम्प्लीम क्युंकि जिन लोगों कु म्हों को प्लीस से प्रॉबलम होती है या पॉलीस के रवइये से प्रॉबलम होती है। व ढिती सी के लिवजाते हिए भो डिय-अजी के आफ। ai Crash और हमारे पस तमाम तर जो कम्प्लेंट्स हैं उनका अनेलिसिज हम करते हैं और उसके उपर हम करेक्टिव एक्षिन लेते हैं तो इस अनेलिसिज के और इन स्ट्रेटिस्टिक्स के बुनियाद के मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि कुली के चैरियों में बहुत बड़ी अक्सरियत उन लोगों की होती है जिनका मसला लेन देन का होता है कारोबारी मिसाइल होते हैं खानगी मिसाइल होते हैं या उससे भी बढ़कर जायदात के मिसाइल होते हैं और ये ज्यादा तर दीवानी नुएत के मुकदमात होते हैं जिन में वो पुशिश करते हैं कि किसी भी सीनियर आफिस को इंवाल्व करके उसको पुलीस केस बनाया जाए। सर फरास खान भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है नुमाइदा लाहॉर नुज़ अब तक जो हैं वो करीबन डी आई जी आपिस में कितनी शिकायात आ चुकी है एक अंदाज़े के मताबिक अगर आब बताएं ऐसा है कि सबसे तो पहली बात जोई है कि वकास नजीर साब यह एसे चोज हैं वो दो घंटे के लिए कैमरे के सामने बैठेंगे तो यह एक बड़ी पॉजर्टिव अमल है सेकंड वकास नजीर साब ने एक बात बताई है कि दिवानी मिसाल है यहां पे जो है वो घर मकान जर का बड़ा इशूज है तो मैं सर यह बात आप से पूछना चा जबजे में और इस ऐसे केसिज में आप क्या करते हैं जी मैं पहले बात तो वही दोराओं को कि हमें एजम्शन्स पर बात नहीं करनी चाहिए क्योंकि यहां पे थाने दार यह एसे चो का नाम बदल कर किसी दूसरे बंदे का नाम रखने तो भी लोग यह बात उतनी ही बाय कर लेंगे जितनी ऐसे चो के हवाले से कर लेते हैं पुलीस में जजा और सजा का बड़ा वाज़े जो निजाम मौजूद है और जितनी सजाएं मिस कॉंडक्ट पर पुलीस को दी जाती हैं शायद कम अदारों में दी जाती हैं आप तो इस चीज़ से वाकिव होंगे कि हार जाश या सखत अलफाज इस्तमाल करने पर भी पुलीस में सजाएं दी जाती हैं वकासभ ये तो खेर में सौरी में आपको इंटरप्ट करी हूं लेकिन आपने भी देखा कि पुलीस के रवाईयों की बात करें आप तो हमें जितने भी आपने टीवी स्क्रीन्स पर देखा ह होगा हमने भी देखा आपको खुद मालूम होगा कि पुलीस के रवाईये की जैसे के सफराज ने भी निशान दही की कि बहुत सारे जो मामला थे उसमें पुलीस खुद इन्वाल्व होती है या वो रिश्वत ले रही होती है या पिर किसी ना किसी मकास्त के लिए जान कोई शुबा नहीं कि पुलीस में भी कुछ ऐसी काली बेड़ें हैं जो मुख्तलिफ गलत कामों में मुलबस होते हैं उनका इसाब किया जाता है उनको सजाइं दी जाती है और जो मैं आप से शेयर कर रहा था कि पुलीस में सजाइं देने का जो अमल है वो किसी भी दूसरे महकमे या इदारे से ज्यादा मुख्र है और ज्यादा लोगों को सजाइं दी जाती है जहां तक हार्श रवएए की बात है तो ये एक ऐसा मसला है जिसके दो पहलू है इसमें कोई शुबा नहीं कि पुलीस में सखत लहजे में बात करने की और सखती से बाज़ पुर्स करन के पास आता है अगर उसकी बात मौन ली जाए तो वो कभी भी पुलीस के रवएए की शिकायत नहीं करता है अगर उसकी बात ना मानी जाए और उसकी मेरिट पे उसकी बात रिजेक्ट हो तो वो फिर बात रवएए से शुरू करता है और करप्शन पर जाके खतम करता है एक एक चीज हमें हमेशे जहने में रखनी चाहिए कि हम जिस सुसाइटी में रहते हैं वहां पर जो शिकायात होती हैं बदकिस्मती से हमेशे सही बात और सच बात पर मबनी नहीं होती। तो जब हमें एक तास्र दे रहे होते हैं किसी अदारे के बारे में जो रुजाना अपनी जान पर खेलके लोगों की इज़त आबड़ू की हभाज़त करते हैं तो हमें थोड़ा सा मौतात होना चाहिए और इस चीज़ को चैक कर लेना चाहिए कि जो बन्दा शिकायत कर रहा ह उसकी अपनी क्रेडिबिलिटी क्या है? अपनी क्रेडिबिलिटी के साथ आ सकता है इसमें जो ज्यादा पैचीदा मसाइल है वो जाइदाद की लेंदेन के मसाइल है क्योंके हमारे हाँ रेविन्यू के हवाले से जिन लोगों के प्रॉब्लम्स होते हैं वो साल हाज साल चलते हैं और फिर वक्त गुजरने के साथ-साथ उनमें बहुत पैचीदगी आती है आज की खुली के चहरी में एक साब हमारे सामने आए जिन्होंने 37 साल पहले कोई लेंदेन किया था जमीन का तो अब जब वो उसको पुलीस के जरीए निप्टाना चाहेंगे तो नेचरली इसमें काफी कॉंप्लिकेशन हैं जाइदात के मसाइल हैं जो के खुली के चहरीयों में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं इसके साथ-साथ ओपन डॉर पालिसी है जी ताके जिते भी आम शेहरी हैं वो अप सरान तक पहुंच सके और उनकी जो मसाइल हैं उनका बरवक्त अजाला किया जा सके इसलिए ये मुख्लिफ माकामात पर लाहॉर में खुली के चहरीयों का इनाकात किया जा रहा है जी नाजरें डियाएजी आपरेशन से भी हमने बात की इसके साथ-साथ आज जो है तो बहुत शूकरी आपके वक्त का खुली के चहरी लगा इचारी है आज वो साथ मीं खुली के चहरी थी साथ अपते हो गए हैं किस नौयत की शिकायात जो है सबसे जादा मौसूल हो रही हैं बिसमलायर्यरमान रहीम खुली के चैरी एक गर्मेंट का इनिशेटिव है और हर फ्राइडे को हम बेठते हैं तीन से पांट पिछते हैं उसमें हम कुशिश करते हैं कि तमाम आफिसे इंशोर उनकी प्रेजन्स अनलेस एंटिल किसी की बहुत ज़्याद की कमिट्मेंट इस तरह की नौ जू ना पहु हम लाद भी आते हैं जो हमें उनने गाइट करना पड़ता है कि आप कंसर्ण एस पी के पास जाएं या सी सी प्यो के पास अपनी अप्लिकेशन लेकर जाएं यह रिजॉल्व हो सके हैं कोशिश हमारी यह होती है कि हम को लिक चैरी के हमने एक आफिसर बनाये में फोकल परसन उनके पास तमाम अप्लिकेशन के इंदराज होता है हर वीक की और वर किस डिपार्टमेंट से रिलेक्टिड हैं उनको फोवर्ड कर दी जाती हैं और कोशिश की जाती है कि नेक्स्ट कुली के चैरी से पहले पहले हम उनका रिव्यू भी कर लें कि हमारी कितनी रिजॉल्व चानब से ये कहा गया कि मुसलसल कुली की चैरी में आ रहे हैं लेकिन फिर भी यहां से दर्फास जो है वो फॉर्वर्ड कर दी जाती है लेकिन जब अगले महकमे में जाते हैं वो दुबारा से वही रवाया सुनता ही नहीं है को यह कई जोंबे प्रॉबलम है महकमों के प् लेकिन कुछ मसाइल ऐसे हैं जिन में टाइम लग सकता है अब मेरे पस पराच्चा को लूनी शादरा का इशू आया उसमें उन लोग की बहुत शकाया आते हैं वो पिछली तीन से चार कुली कचारियों से आ रहे हैं सीवरिज के बहुत घंबीर इशूज हैं मेरी M.D. वास इसमें तो बताना पड़ते हैं कि आपका मसला थोड़ा टाइम टेकिंग है और प्रॉसस चुरू हो गया है इसमें थोड़ से टाइम लग इंवराद मालिक कितना आपने आप हर खुली के चारी पर आते हैं यहां पर कबरिज भी करते हैं कितना देख रहे हैं कि लोगों को उस से मदद मिल रही है किए उनके मसायल की सथ टक खल हो पा रहे हैं इस खुली के चाहरीयों की दिशतरा ब्लिक हिकरी का मंसद यही है कि के चाहरीयों के जो को वीmu क्यार्तिन्ग णाना और यह जिन एंटरिंग का रहा है यह जली इंग यहां घंज इसमें हो एक्रा कि यहा लग रही है, मेरा DC साहिवा से एक सवाल है कि आपकी अपनी क्रियाटिविटी है, किस अलाके में गई है, कोई एक इशू आपके सामने आया वह और उसको आपने जाकर फोरी तोर पर वहां पर एक अलाके में पता लगा हो कि ये खुली चरी वे मसला सामने आया था, और यहां क्योंकि इनका जाना इसलिए ज़रूरी है, कि इनको देखके फिर पूरे जो एक हरारी तेयर नीचे तक उनकोई मजबूरी बन जाएगी, कि DC साहिवा वहार निकली है, हमारी मजबूरी है, हमने भी लोगों के घरों तक, उनके मसाल तक बहुत है, बिल्कुल टिमरान ने ब बहुत ज़्यादा तमाम ऑफिसर्स को भी कठा किया, वहाँ पे LWMC के बहुत प्रॉब्लमाटिक इशूस थे, वो काफियत तक रिजॉल्व हुए, और लोगों को एक तासूर आया है, कि शायद ऑफिसर्स और सब लोग हमारे पास आएं हमारे मसाइल सुनने के लिए, कही इस दफ़ा यह होता है, कि मसाइल अगर फौरी रिजॉल्व ना हो सकें, उनकी बात पूरी सुनी जा सकें, तो उनको एक सैटिस्फेक्शन लेवल अचीव होता है, तो अभी हमारा प्लान है, बाकी अरियाज में भी जाने का, इन्शाला इस तरह के लेवल की हम और करेंगे सौला साइब यह भी बताईएगा, कि हम लोग उने अक्सर देखा है, कि लोग यहाँ पर आते हैं, मसाइल लेकर आते हैं, बहुत सारे लोगों के मसाइल हल हो जाते हैं, क्या लोगों के मसाइल महक में हल नहीं कर सकते, क्या महक में हमारे इतने मजबूत नहीं हो सकते, कि व अब मैं अपने आफिस के आपको मिसाल दे देती हूं कि कई दफा इतनी जादा हाई कोट की याई मीटिंग्स की कमिट्मेंट होती है कि मैं आफिस में दिन में नहीं बैट पाई तो खुली के चैरी कैसी टाइम होता है जिसमें बाकी सब आफिसेज अवेलेबल हैं हम अपनी प्रेजन साथ सूरत इंशोर करते हैं और कोशिश करते हैं कि बाकी मीटिंग्स को बता सकें कि जी आज हमारी खुली के चैरी है तो उसमें ये कमस कम होता है कि हमारे तमाम आफिसेज एक टेबल पर मौझूद होते हैं और हम इंस्टेंटली वो मैं इंस्टेंटली में बार जामिया का अपना जो मेंग्मेंट का ये डिस्टिक मेंग्मेंट का जो आपका कनून है इसमें पावर जहीं है और यूनिन कौंसल की साथा भी भी पावर नहीं है और ये प्राबलम इस वज़ए से आरे हैं बल्देयाती नुमाइदों की तो लड़ाईयां उनके अपने मस सुथ से कि वो शेरियों के मसाइल हल करने पर प्लीज तवज्यों दें और ये जो हमारे पैच्वर्क, स्ट्रीट लाइट, इंक्रोश्मेंट रिलेटेड इशूज है और हमारे सिस्टन कमिस्टन इन सब अक्टिविटीज को लीज करते हैं कोशिश हमारी होती है कि तमाम ज होजी दिख्दमात होंगे ताकि पोलियों को जो है वो जीरो किया जा सके अपने मंद में 2011 के बाद ये 2019 में दूसरा केस हुए और इस दोरान हमारा कोई केस लहोर में नहीं आया सामने लेकिन ये एकसपक्ट किया जा रहा था कि कोई नहीं कोई केस आ जागा इसली के हमारा जो एनवार्मेंटल सेमपल है वो जून से प्रिशिस्टेंटली पॉसिटिव आ रहा था जो ये शो कर रहा था कि वाइरस आपके शहर में मौझूद है और यह आपके शहर का वाइरस बान चुका है अब हमें जादा ये दो लोग important हैं पोलियो के कत्रे पिलाने वाले और एक पोलियो के कत्रे पीने वाले हमें उन दोनों की trainings भी करनी हैं उन दोनों में awareness भी create करनी है जिन्होंने पिलाना है उनको बताना है कि उन्होंने किस तरह इस चीज की कितनी एहमियत है और ये हमारे इंटरनेशनल इमेज के लिए कितना जरूरी है उसके इलावा ये बच्चे हमारे अपने बच्चे हैं और हमारे मुलक का मुस्तक्बिल है और हमने इनको इस मोलेक बिमारी से बचाना भी है तो उनकी ट्रेनिंग्स की बहुत अश्रत जरूरत है और दूसरा यह लो कि मैंने इस पोलियो कैमपेन के दौरान जो मेरे लिए सबसे लामिंग बात थी कि अच्छे खासे पड़े लिखे लोगों की तरफ से रिफ्यूजल्स आ रहे है और अच्छे बड़े पोश एरिया से आ रहे है पहले तो सिरफ होता था कि तालीम की कमी की वज़ा से लोग अपने बच्चों को नहीं पिलाते थे उनको कोई गलत apprehensions हो जाती थी या religious factors sometime add हो जाता था तो अब मेरा focus यह होगा इंशाला हमारी campaign में campaign होगी next campaign March में यह campaign हमने की है और इसमें हमने काफी lessons learnt है तो मेरी अभी कोशिश होगी और हमारी बाकी team की कोशिश होगी कि हम एक बहुत massive level पे campaign करें तमाम डिपार्टमेंट्स को और तमाम कम्यूनिटी को इंक्लूट करें और ना सिरफ पोलियो पिलाने वाले बलके पीने वालों की भी ट्रेनिंग करें अमराद मलिक पोलियो जो है वो हमारे शेहर के जो सैंपल्स हैं पॉसिटिव आ रहे हैं कि वाइरस मौचूद है और उसके बावजूद भी लोगों के रवये ट्रेनिंग करने वाले जिस तरह डीसी साहबा की जानिब से भी कहा गया है दुबारा से जो है वो एक खत्रा मंडला रहा है शेहरीों के सार पे उन्हों ने कह दिया कि तीन साल पीछी चले गए हम और यहां पे जो केस सामने आया है जिस पर सीम भी बरहम हुए और आपने देखा ही चार दिन पाइन पहले उन्होंने सेंटर मिडल स्कूल में आके इसका एक्तिता भी किया सत्रा लाक नवे हजार जो बचे हैं पांच साल से कम उमर बचे उनको पॉलियों के कत्रे पलाए गए और आज कैचप डे था लास्ट कैचप डेवियन के पांच वा दिन था आज उन्होंने अपना टार्गेट भी पूरा कर लिया महसूस करने जोटे बात यह है के पोश लाकों में तो लोग चलें नहीं मानते नहीं कत्रे बीकते इन bye Alors लोगों के इनके अपने जो वारणिंग नोटिश चारी किया गी है, क्यूं वो इतना एजी रहे है बहुत सारे पोईंट रेस किये और जब यह पोलियों के सामने आए तो इसको प्रॉपर ली प्रॉप किया गया है और हमें यह पता चला है के बच्चे को पोलियों के कत्रे जुरूर पिलाए गया लेकिन उसकी जीरो डोस नहीं थी जो फर्स्ट डोस जब पैदा होने के बाद बीसी जी का इंजेक्शन और पोलियों के कत्रे पिलाते हैं वो उसका नहीं हुआ जब इसको मजीद इसकी इन्वेस्टिकेशन की गई तो वहां की वेक्सिनेटर इस्पॉनसिबल फो दाट अब इंशाला हम इस पे एड़मेंट है और हम करेंगे और इसलिए इतने बड़े लेवल पे 70 शो कोज नोटिसे आफ बेन इसूद दूरिंग इस कैम्पेशन हमने बता दिया कि गर्मेंट इस वेरी सीरियस अबाट इट और जो वी मिन बिजनेस और जो काम करेंगा वो रहेगा और जो काम नहीं करेंगा वो जाए यह देखें यही मैंने आपको बताया ना जैसे कि पीने वाले और पिलाने वाले दोनों की अवेरनेस जरूरी है जो पीने वाले उनको यही नहीं पता कि यह वैक्सीन सिर्फ गर्मेंट के पास है इवन आपके शहर के बड़े बड़े हॉस्पितल्स में नहीं है नमबर है इस चीजमें दोनों के ट्रैनिंग के जरूरात है इसी उमीद पर आज के प्रोगेम का एक्सताताम करेंगे कि ये मसायल जो है वो आने वाले वक्त में हमें हल होते दिखाई दे रहेंगे तो आज के प्रोगेम से इतना है इजासत दीजिए अलाहने के बाँ